हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel enjoy study life YouTube channel में आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में Rajasthan G.K के इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, आपके Rajasthan G.K के क्वेश्चन vanrakshak, vanpal, REET level first, REET level second, second grade exam, patwari, NTPC, CTET आदि competitive exam में राजस्थान का जीके पूछा जाता है। तो दोस्तों, मैंने आपके लिए Rajasthan G.K के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए हैं जो इन competitive exam में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है राज्य का पहला राष्ट्रीय उद्यान। तो दोस्तों, आपको राजस्थान राज्य का पहला राष्ट्रीय उद्यान बताना है। तो दोस्तों, राजस्थान राज्य का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो दोस्तों, आपको राइट आंसर बताना है। तो दोस्तों, कौन सा है? तो दोस्तों, राजस्थान राज्य का पहला राष्ट्रीय उद्यान है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। रणथंभौर, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर होगा रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। राजस्थान राज्य का पहला राष्ट्रीय उद्यान है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य की पहली बाघ परियोजना। तो दोस्तों, आपसे क्वेश्चन में पूछा है राजस्थान राज्य की पहली बाघ परियोजना कौन सी है। तो दोस्तों, आपको बताना है राजस्थान राज्य की पहली बाघ परियोजना। तो दोस्तों, पहली बाघ परियोजना है राजस्थान राज्य की, वह है रणथंभौर। रणथंभौर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? रणथंभौर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का नृत्य। तो दोस्तों, आपको राजस्थान राज्य का नृत्य बताना है। तो दोस्तों, कौन सा नृत्य है राजस्थान राज्य का? तो दोस्तों, राजस्थान राज्य का नृत्य है घूमर। तो दोस्तों, कौन सा नृत्य है? घूमर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? घूमर नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य गीत। दोस्तों, आपसे पूछा है राजस्थान का राज्य गीत। तो दोस्तों, राजस्थान का राज्य गीत कौन सा है? तो दोस्तों, वो राज्य गीत है केसरिया, केसरिया बालम एधारो निम्हारे देश।
म्हारे देश। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य गीत है केसरिया बालम एधारोनी मारे देश। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा केसरिया बालम एधारोनी मारे देश। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का राज्य पुष्प। तो दोस्तों राजस्थान राज्य का राज्य पुष्प पूछा है आपसे क्वेश्चन में। तो दोस्तों आपको राजस्थान का राज्य पुष्प बताना है। तो दोस्तों कौन सा है राजस्थान का राज्य पुष्प? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बताएं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा रोहिड़ा। तो दोस्तों राजस्थान राज्य का राज्य पुष्प है रोहिड़ा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा रोहिड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य वृक्ष। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन में पूछा है राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर बताएं। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य वृक्ष है खेजड़ी का वृक्ष। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी का का वृक्ष है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? खेजड़ी। तो दोस्तों राजस्थान राज्य का वृक्ष है खेजड़ी का वृक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य पशु। तो दोस्तों आपसे पूछा है क्वेश्चन में राजस्थान का राज्य पशु आपको बताना है। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य पशु क्या है? तो दोस्तों राजस्थान के राज्य पशु है चिंकारा व ऊंट। तो दोस्तों दोनों को राजस्थान का राज्य पशु घोषित किया गया है। तो फर्स्ट में है चिंकारा और व ऊंट। तो दोस्तों राजस्थान के राज्य पशु हैं चिंकारा व ऊंट। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? चिंकारा व ऊंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य पक्षी। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन में पूछा है अब राजस्थान का राज्य पक्षी। तो दोस्तों आपको राजस्थान का राज्य पक्षी बताना है। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर बताएं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा गोडावण। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य पक्षी गोडावण पक्षी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य खेल। तो दोस्तों अब आपको बताना है राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बताएं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा बास्केटबॉल। राजस्थान का राज्य खेल। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य खेल है बास्केटबॉल।
दोस्तों राजस्थान का राज्य खेल है बास्केटबॉल। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा बास्केटबॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेगिस्तान का कल्पवृक्ष। तो दोस्तों आपको बताना है रेगिस्तान का कल्पवृक्ष किसे कहा जाता है। तो दोस्तों बताइए देखा दोस्तों राजस्थान का कल्पवृक्ष किसे कहते हैं? दोस्तों रेगिस्तान का कल्पवृक्ष कहते हैं खेजड़ी के वृक्ष को, खेजड़ी के वृक्ष को। तो दोस्तों राजस्थान रेगिस्तान का कल्पवृक्ष है खेजड़ी का वृक्ष। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा खेजड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक पशु घनत्व। तो दोस्तों आपको राजस्थान का सर्वाधिक पशु घनत्व बताना है, कौन से जिलों में सर्वाधिक पशु घनत्व है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, आपको राइट आंसर बताना है। दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं और दोस्तों ये क्वेश्चन सभी एक लाइनर के उत्तर वाले हैं। तो दोस्तों सर्वाधिक पशु घनत्व कौन से जिले में पाया जाता है? तो दोस्तों सर्वाधिक पशु घनत्व राजस्थान के दौसा व राजसमंद राजसमंद जिले में पाया जाता है, जिलों में पाया जाता है। तो दोस्तों जो सर्वाधिक पशु घनत्व है दौसा व राजसमंद जिले में पाया जाता है राजस्थान में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा दौसा व राजसमंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूनतम पशु घनत्व। तो दोस्तों अब आपसे पूछा है राजस्थान के कौन से जिले में न्यूनतम पशु घनत्व पाया जाता है। तो दोस्तों आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों न्यूनतम पशु घनत्व राजस्थान के जैसलमेर जिले में पाया जाता है, जैसलमेर जिले में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा जैसलमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की कामधेनु। तो दोस्तों अब क्वेश्चन में पूछा है आपसे राजस्थान की कामधेनु किसे कहा जाता है? तो दोस्तों राजस्थान की कामधेनु किसे कहा जाता है? तो आप सभी जानते होंगे दोस्तों, फिर भी आप इसका राइट आंसर बताएंगे। तो दोस्तों राजस्थान की कामधेनु राठी गाय को कहा जाता है, राठी गाय। तो दोस्तों राजस्थान की कामधेनु है राठी गाय। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? राठी गाय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की मेरिनो। तो दोस्तों भारत की मेरिनो किसे कहा जाता है? तो दोस्तों आपको पता होना है मेरो मेरिनो भेड़ की एक नस्ल है। तो दोस्तों राजस्थान की मेरिनो कहा जाता है मेरिनो। तो दोस्तों उसको कहा जाता है चोकला भेड़ को। राजस्थान की मेरिनो मेरिनो चोकला भेड़ को कहा जाता है।
तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा चोकला भेड़। भारत की मेरिनो चोकला भेड़ को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का दुग्ध उत्पादन में देश में स्थान है। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य में दूध मतलब सॉरी राजस्थान राज्य का दूध उत्पादन में देश में स्थान है। तो दोस्तों आपसे राजस्थान राज्य का दूध उत्पादन में देश का स्थान पूछा है। तो दोस्तों कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दूसरा। राजस्थान राज्य का दुग्ध उत्पादन में देश में स्थान है दूसरा। तो दोस्तों का करेक्ट आंसर होगा दूसरा या द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन जिला। तो दोस्तों सर्वाधिक दूध उत्पादन जिला कौन सा है राजस्थान का, जहां पर सर्वाधिक मात्रा में दूध उत्पादन किया जाता है या उत्पादित किया जाता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा जयपुर। तो दोस्तों सर्वाधिक दूध उत्पादन जयपुर में किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर है जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आपसे पूछा है क्वेश्चन में न्यूनतम दुग्ध उत्पादन जिला। तो दोस्तों आपको न्यूनतम दुग्ध उत्पादन जिला जिला बताना है राजस्थान का। तो दोस्तों न्यूनतम दुग्ध उत्पादन जिला है राजस्थान का बांसवाड़ा जिला। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा बांसवाड़ा जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक ऊन उत्पादन जिला। तो दोस्तों आपसे पूछा है राजस्थान का सर्वाधिक ऊन उत्पादन जिला कौन सा है। तो दोस्तों आपको सर्वाधिक ऊन उत्पादन जिला बताना है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बताएं। तो दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चन patwari, एनटीपीसी, LDC, CTET और vanrakshak, vanpal आदि competitive exam में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों सभी प्रश्न एक लाइनर के उत्तर वाले हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा जोधपुर। सर्वाधिक ऊन उत्पादन जिला राजस्थान का है जोधपुर वाला, जोधपुर जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यून न्यूनतम ऊन उत्पादक जिला। तो दोस्तों आपको बताना है न्यूनतम ऊन उत्पादक जिला कौन सा है राजस्थान का। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा झालावाड़।
तो दोस्तों राजस्थान का न्यूनतम ऊन उत्पादक जिला है झालावाड़ का, झालावाड़ जिला। तो दोस्तों आपको यहाँ का न्यूनतम के बाद में ऊन करना है, यहाँ पे ऊन मिसप्रिंट हो गया है टाइपिंग में दोस्तों। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा झालावाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया की ऊन की सबसे बड़ी मंडी है। तो दोस्तों आपको बताना है, क्वेश्चन में पूछा है आपसे, एशिया की ऊन की सबसे बड़ी मंडी कौन सी है? तो दोस्तों कौन सी है, इसका करेक्ट आंसर बताएं। तो दोस्तों बीकानेर, इसका करेक्ट आंसर होगा बीकानेर। एशिया की ऊन की सबसे बड़ी मंडी है बीकानेर मंडी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का एकमात्र दुग्ध विज्ञान तकनीकी महाविद्यालय कहाँ है? तो दोस्तों आपको क्वेश्चन में पूछा है राज्य का एकमात्र दुग्ध विज्ञान तकनीकी महाविद्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों यह है उदयपुर में स्थित, उदयपुर में स्थित है। तो दोस्तों राज्य का एकमात्र दुग्ध विज्ञान तकनीकी महाविद्यालय जयपुर उदयपुर में स्थित है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय। तो दोस्तों अब आपसे पूछा है राजस्थान राज्य का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय कहाँ पर है? तो दोस्तों आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर बताएं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा जयपुर। तो दोस्तों राजस्थान राज्य का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय जयपुर में स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन में पूछा है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है, कहाँ पर स्थित है आईआईटी संस्थान। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा जोधपुर। तो दोस्तों भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी जोधपुर में स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन में पूछा है भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इसको करेक्ट आंसर बताना है आपका। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा उदयपुर, उदयपुर। तो दोस्तों भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम उदयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स कहाँ स्थित है? दोस्तों आपको बताना है अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स कहाँ स्थित है। तो दोस्तों कहाँ पर स्थित है एम्स? तो एम्स है जोधपुर में स्थित। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? जोधपुर। तो दोस्तों जो अखिल भारतीय अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स जोधपुर में में स्थित है। दोस्तों अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स जोधपुर में स्थित है। थैंक यू दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि दोस्तों हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चनों के साथ।